जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। दोस्तों, जैसे जैसे अपडेट आ रही है बिहार शिक्षक नियोजन से संबंधित आपको हर एक अपडेट जो है प्रोवाइड करने का कोशिश किया जा रहा है। और मॉर्निंग में दोस्तों मैंने इसकी जानकारी दी थी आप लोग को कि जो फ़र्स्ट फ़ेज़ में जो अभ्यर्थियों का चयन हो गया है वो सेकेंड फ़ेज़ में उसको जो है मौका नहीं मिलेगा। देख सकते हैं आज का बहुत बड़ा अपडेट ये है, जो कि दोस्तों यहाँ पर सर्टिफिकेट को लेकर भी आया है, जो कि बहुत सारा आप लोग का कमेंट आया है क्रीमीलेयर नॉन क्रीमीलेयर को लेकर। तो यहाँ पर दोस्तों देखेंगे कि आ, जो पहला काउंसलिंग में क्या था कि जो आप फॉर्म के समय जाति आवासीय दिए थे वही आपका चल गया, लेकिन दोस्तों सेकेंड फ़ेज़ यानी अगस्त में जो काउंसलिंग होने वाली है उसमें आपको देना होगा नया जाति आवासीय आय प्रमाण पत्र। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, आपको जो है अगस्त में काउंसलिंग होने होगी, उसमें आपको जो है देना पड़ेगा नया जाति आवासीय और ये सब जो है आपको नया बना के देना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आज का ये करंट अपडेट है, मुजफ्फरपुर के प्रभात खबर से आ रही है कि प्रक्रिया पूरी होने के बाद होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। निदेशक ने कहा अभ्यर्थी ना करे स्कैन को स्कैन का उपयोग। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, ये आज का लेटेस्ट अपडेट है। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐसे ही ताज़ा तरीन अपडेट के लिए लगातार आप चैनल पर विजिट करते रहिए। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं लिखा हुआ है कि देना होगा नया जाति आवास आय प्रमाण पत्र। अगस्त में होने वाली काउंसलिंग में वर्तमान का बना हुआ यानी अभी प्रेजेंट का बना हुआ आवास व आय प्रमाण पत्र देना होगा। निदेशालय की ओर से स्पष्ट किया गया है कि पहले फ़ेज़ की काउंसलिंग में इससे राहत दी गई थी, लेकिन अगले बार निर्धारित अवधि के अंदर बना सर्टिफिकेट प्रस्तुत करना होगा। आर्थिक रूप से कमजोर, पिछड़ा या एस टी के लिए प्रमाण पत्र देना होता है। आगे लिखा हुआ कि इसी के आधार पर आरक्षण का लाभ मिलता है। आगे लिखा है कि पिछले हफ्ते खत्म हुई काउंसलिंग के पहले फेज में अभ्यर्थियों को छूट दी गई, जिससे वे पुराना प्रमाण पत्र ही प्रस्तुत किए किए। यानी दोस्तों पहले फेज में क्या हुआ, उसमें आपको जो है मौका दिया गया था, उसमें आपको राहत दिया गया था कि जो आप फॉर्म जमा करते जो सर्टिफिकेट लगाए थे वही चल जाएगा। लेकिन दोस्तों इस बार जो सेकेंड फेज में काउंसलिंग होने वाली है उसमें आपको जो है नया बनाना पड़ेगा, नहीं तो आप जो है छट जाएँगे। तो दोस्तों आप जो है अप्लाई कर दीजिए अपने नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र में। अगर आप अभी तक अप्लाई नहीं कीजिए दोस्तों तो अप्लाई कर दीजिए, एक सप्ताह में जो है बनकर तैयार हो जाता है। दोस्तों ये देख सकते हैं मुजफ्फरपुर का ही है, लेकिन ये जो है दैनिक भास्कर का है। देख लीजिए, नियोजन दूसरे चरण की काउंसलिंग में वर्तमान में बने नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट के बगैर चयन नहीं होगा। यानी दोस्तों, अभी दूसरा चरण जो है अगस्त में होने जा रही है, आपके पास बहुत सारा अभी टाइम है, आप जो है अप्लाई कर दीजिए, अभी तक नहीं किए हैं। लेकिन नहीं तो दोस्तों आप जो दो सालों से मेहनत कर रहे थे, थोड़ी सी जो है एक सर्टिफिकेट के चलते दोस्तों आपके सारे मेहनत पर पानी फिर जाएगा। तो दोस्तों ये आज का लेटेस्ट अपडेट है, देख सकते हैं अगस्त में दूसरे फेज के तहत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन को काउंसलिंग प्रारंभिक और काउंसलिंग पूरा होने के बाद होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। प्रारंभिक शिक्षक नियोजन के तहत दूसरे चरण की काउंसलिंग में संबंधित वर्ग में आने वाले अभ्यर्थियों को वर्तमान का बना नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट प्रस्तुत करना होगा। इसके बगैर उनका चयन नहीं किया जाएगा। अगस्त में होने वाले सेकेंड राउंड की काउंसलिंग के लिए उन्हें लेकर पहुंचना होगा। प्रारंभिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने इसे स्थिति स्पष्ट करते हुए निर्देश दिया है कि नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट जाति आवासीय और आय प्रमाण पत्र के आधार पर बनता है। इसके तहत पिछड़े वर्ग अन्य को आरक्षण कर लाभ मिलता है। निदेशक ने कहा कि पहले चरण की काउंसलिंग में कुछ प्रमाण पत्र की अनिवार्यता में छूट दी गई, लेकिन अगले चरण में ऐसा नहीं होगा। वही स्नातक स्तर की पठित विषय और छठी से आठवीं के लिए आयोजित टीटी परीक्षा के दूसरे पत्र और लैंग्वेज संबंधित समस्या पर विचार के लिए सोमवार को एक्सपर्ट पैनल और अभ्यर्थियों के साथ बैठक बुलाई गई है। इस आधार पर अभ्यर्थियों को के व्यापक हित में फैसला लिया जाएगा। यानी दोस्तों टेट संबंधित जो है आज फैसला आएगा। आगे लिखा हुआ है काउंसलिंग पूरा होने के बाद होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। दूसरे चरण की प्रक्रिया अगस्त में होने वाली है। इसके बाद दोनों चरण में चयनित अभ्यर्थियों के शैक्षणिक और अन्य प्रमाण पत्र की जांच एक साथ होगी। इसके लिए बिहार विद्यालय समिति से लेकर संबंधित बीबी को लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। इस आधार पर कम समय में सभी दस्तावेजों का तुरंत सत्यापन करने की योजना विभाग ने तैयार की है। अभ्यर्थियों ने कई नियोजन इकाई में महिला, महिलाओं के सीट खाली रहने पर उसे पुरुष अभ्यर्थियों को ट्रांसफ़र करने की मांग की है। निदेशालय ने स्पष्ट किया है कि फ़िलहाल यह संभव नहीं है। यानी दोस्तों यहाँ पर जो महिला की सीटें खाली रह जा रही है वो जो है अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि पुरुष पर ट्रांसफ़र किया जाए, लेकिन निदेशालय ने स्पष्ट किया है यह फिलहाल संभव नहीं है। तो दोस्तों ये जो है करंट अपडेट आ रहा है जो कि आज का मुजफ्फरपुर का है। और यहाँ पर दोस्तों शिक्षकों के काउंसलिंग में पंचायत नियोजन इकाई की गड़बड़ी का मामला जो है धीरे धीरे उजागर हो रहा है। ये बिहार शरीफ से अपडेट आ रहा है कि शिक्षक नियोजन के दिन ही हिंदी दैनिक आज ने यह खबर छापी थी कि नियोजन में अनियमितता की बू आ रही है और अब यह खबर सच होता दिख रहा है। पंचायत नियोजन इकाई द्वारा अनियमितता बरते जाने की लगातार शिकायतें मिल रही है। अलग अलग माध्यमों से लोग अपनी शिकायत दर्ज करा रहे हैं। इस आलोक में अलग अलग जाँच आदेश भी दिया जा रहा है। जिला शिक्षा पदाधिकारी अपने स्तर पर अधिकारी से जाँच करा रहे हैं। वही जिला पदाधिकारी जिला स्तरीय अधिकारी को जाँच का जिम्मा सौंपा गया है। दूसरी वही दूसरी ओर अनियमितता शिक्षकों के सर्टिफिकेट अभी तक एनआईसी की अपडेट नहीं होने पर अनियमितता की शिकायत पर मुहर लगती दिख रही है। निर्धारित समय बीत जाने के बाद भी अभी चयनित अभ्यर्थियों का सर्टिफिकेट अपलोड नहीं हुआ है। तो दोस्तों 20 तारीख तक जो है समय दिया गया है 20 जुलाई तक आपका जो है एनआईसी पोर्टल पर। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं दरभंगा से एक अपडेट आ रही है कि शिक्षक नियोजन की शिकायतें निराधार। आगे लिखा है कि कितरपुर प्रखंड की दोनों पंचायतों की काउंसलिंग का फैसला आज। जाँच में 213 पंचायतों की काउंसलिंग बेदाग निकली। आगे लिखा है कि 215 में से 213 पंचा तेरह अभ्यर्थियों का चयन कल तक एनआईसी पर अपलोड होगा। ये दरभंगा से अपडेट आ रहा है, यानी दरभंगा में जो है कल एनआईसी पोर्टल पर जारी होगा। छः में से चार काउंसलिंग को जाँच में मिली क्लीन चिट। यहाँ पर देख सकते हैं दरभंगा से आ रहा है कि 12 जुलाई ज़िले के 18 प्रखंडों में 215 पंचायतों में शिक्षक नियोजन कॉउंसलिंग कॉउंसलिंग की जाँच उपरांत शिक्षा विभाग ने 213 पंचायतों की काउंसलिंग को हरी झंडी देते आगे की प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया है। इस पंचायत, इन पंचायतों में 20 जुलाई तक काउंसलिंग चयनित अभ्यर्थी की सूची एनआईसी पर अपलोड करने को कहा गया, किया गया किया जाएगा। वही शिक्षक नियोजन छः स्थगित काउंसलिंग कैंपों में चार की बहाली बहाल कर दिया है, लेकिन डीओ का हस्ताक्षर होना बाकी है। बहादुरपुर प्रखंड की आगे लिखा है उबरा और प्रे, प्रेमजी पंचायत सदर की इस तरह यहाँ पर नाम दिया है दोस्तों, तो देख सकते हैं जाँच में तेरह सौ, दो सौ तेरह पंचायतों की काउंसलिंग बेदाग जो है निकली, यानी 213 पंचायतों को जो है हरी झंडी दे दिया है। और यहाँ पर 215 में जो है 213 का हरी झंडी है। और यहाँ पर दोस्तों देखेंगे कि छः में से चार काउंसलिंग को जाँच में मिली क्लीन चिट। 12 जुलाई को प्राथमिक शिक्षकों के नियोजन के लिए 18 प्रखंडों में 215 की काउंसलिंग के लिए छियासठ कैंप किए गए थे। इसमें से दो से तीन दिन के अंदर सौ से अधिक शिकायतें मिली। इसके लेकर निपटारा के लिए डीओ विभा कुमारी ने त्रिस्तरीय जाँच समिति बनाए। जाँच समिति में डीओ स्थापना Vijay Chandra Bhagat, D DPO M D S M Sanjay Kumar, Dev Kanhaiya और डीपीओ योजना लेखा कुमार सत्यम नोडल पदाधिकारी के तौर पर शामिल किया गया। रविवार को जाँच टीम छः में से चार पंचायतों की काउंसलिंग को क्लीन चिट दे दी। आगे लिखा कितरपुर की दोनों पंचायतों की काउंसलिंग जो है रद्द कर दी गई। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कहाँ कहाँ जो है रद्द किया जा रहा है। आपको जो है इस तरह का अपडेट आपको जिला के पेपर में आपको देखने को मिलेगा या एनआईसी पोर्टल पर लगातार विजिट करते रहिए।